नमस्कार केजरिवाल जी, मैं प्राउड इंडियान एक बार फिर से हाजिर हूँ आप से कुछ नए सवाल पूछने के लिए शकल क्यों नहीं दिखा रहा हूँ, उस पे कंसलेट करने की बजाए ध्यान दीजिए उन कोस्टन्स पे जो मैं आप से पूछना चाता हूँ क्योंकि ये शकल किसी की भी हो सकती है, हर एक उसे इंडियन की हो सकती है, जो आप से यही सवाल पूछना चाता है मुझे आप बताईए कि आज आपने जो भाशन दिया और उसमें आपने कहा कि अगर तीन दिन में सरकार डी मोनिटाइजेशन का जो फैसले उसे वापिस नहीं लेती है तो आप ला एंड ओर्डर की जो कंडिशन है वो आप क्रिएट कर देंगे आपने क्या कॉंट्रेक्ट साइं किया हुए देश के दुश्मनों के साथ कि आप हर उस काम में टांग अडाएंगे हर उस काम को होने नहीं देंगे जो देश के लिए अच्छा आप मुझे कुछ सिंपल से कोश्चन्स का जवाब दीजिए जो आज आपने अपने भाशन में बोला सबसे पहले आपने एक बहुत उंची उंची आवाज में आपने बोला कि 40% लेकर पुराने नोट बदले जा रहे हैं जी होम डिलिवरी हो रही है जी आप मुझे बताईए कि कौन कर रहा है वो होम डिलिवरी कहां पे हो रहे हैं है जवाब आपके पास आप क्यों नहीं बताते हैं पुलिस को आप क्यों उनसे उन्हें बचाने की कोशिश कर रहे हैं अगर आपको सही में मालूम है तो जूट बोलना बंद कीजे हवा में बाते करना बंद कीजे आप दूसरा लोगों को मुर्ख बना रहे हैं कि आमबानी अदानी बिरला ये सब लाइन में नहीं लगे हूँ है भाई सहब लाइन में कौन लगता है एक आम जनता लगती है उन्हें क्या डी मोनिटाइजेशन होने से पहले वो लाइन में लगते थे लाइन में तो आप भी नहीं लगे मैंने तो नहीं देखा आज 9 दिन हो गए हैं आपका या आपकी पार्टी का कोई इंसान लाइन में लगते ले रहा हो पैसे आपके घर का गुजारा कैसे चल रहा है जनता को मूर्क बनाना बंद कीजिए आप मुझे बताइए जब आपने दिल्ली में ओड इवन का प्रोग्राम लाए थे तो कितने लोगों को परिशानी होई थी कितने पेशेंट जो दूसरे स्टेट से आ रहे थे कितने आम पब्लिक, कितने वर्किंग प्रोफेशनल्स को कितनी दिक्कत हुई थी नहीं हुई थी दिक्कत तब आपने कैसे इस चीज़ को परमोट किया था तब आपको लोगों की प्रॉबलम नजर नहीं आई थी तब हम सबने आपका सपोर्ट किया था क्योंकि वो एक अच्छे काम के लिए था ये एक बहुत अच्छा काम है आपको नहीं मालूम कि SBI की हेड ने इंटरस्ट रेट कम कर दिये है आपको नहीं मालूम कि दिल्ली में प्रोपर्टी के रेट 20-25% तक डाउन आ चुके हैं आपको नहीं मालूम कि कश्मीर में चार महीने बाद आज ट्रेन चली है पत्राव बंद हो गया है स्कूल खुल चुके हैं नहीं मालूम सब मालूम है आपको और आप लोगों को बेवकुफ बना रहे हैं कि आम जनता परिशान है कोन है ये आम जनता आपको जो लोग फोलो करते हैं जिनने आपने माया जाल में फसाया हुआ है वही आम जनता है आपको वो आम जनता नजर नहीं आती जो बैंक में 12 घंटे, 8 घंटे लाइन में वो दिव्यांग लगा हुआ है और वो ये कह रहा है आपको वो आम जनता तब नजर नहीं आई थी जब दिल्ली में चिकन गुनिया और पोल्यूशन के कारण क्या हाल करके रख दिया था आप बता रहे हैं कि इतने लोग मर गए चिकन गुनिया के कारण आप बताईए मुझे कितने लोग मर रहे हैं pollution के कारण दिल्ली में, अगर आपको सही में एक आम जंता की problem है तो, ये हम सब जानते हैं कि ये जो आप मायहा, वती, ममतब एनरजी या लालू बरसाद यादव के साथ जो आप ये कर रहे हैं, वो आप आम जंता के लिए कर रहे हैं, या अपने लिए कर रहे हैं, वो सब जान लगाईए, अपने जो efforts हैं, वो problem पे concentrate करने की बजाए, उसको solution करने पे लगाईए, जितने लोगों की आज आपने rally की, अगर उतने लोगों को आपने समझा के, बैंकों में लोगों की help करने के लिए भिजा होता, तो ये problem शायद थोड़ी कम गई हो गी होती, समझने की कोशिश कीजिए, जनता मूर्ख नहीं है